हेलो यूटूब फैमिली कैसे हैं आप सब आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे भले होंगे हम आज बना रहें नमक वाला दलिया देखिए हम आप देख सकते हैं हमने कुकर में तेल डाल दिया उसमें हेंग डाला फिर यह कटा हुआ प्याच कटा हुआ प्याच डालेंगे उसके बाद इसको लाल होने तक भुनने देंगे दलिया हमारे हेल्थ के लिए बहुत यह अच्छा होता है सुबध नास्ते में अगर हम दलिया खाते हैं तो सबसे अच्छा नास्ता है यह दलिया दलिया आप जरूर्थ हैं अगर आपका वजन जादा है तो वजन कम करने का सबसे आसान ये है तरीका डलिया, खाने में अच्छा भी लगता है, टेश्टी भी होता है, इनरजी भी होता है, इसमें फाइवर का इसमें ज्यादा सोर्स होता है, खास कर डाइविटीच के मरीजों के लिए दर्दिया सबसे फायदे मन्द होता है, दलिया तो हम सभी के लिए अच्छा होता है, बच्चों के लिए अच्छा होता है, अगर आप इसे फ्राई करके बनाएं तो खाने में और भी अच्छा लगता है, दलिया के बहुत सारे फाय जाना है तो हमें इसे उबाल के बनाना चाहिए सिफ सार्ट डाल के प्राइए करना चाहिए कर दो हमें जाना चाहिए आएगगर का चाहिए। कि यह दलिया मेरा पप चुका है, तो देख सकते देखने में चाहते इश्टी लग रहा है, इसमें उपर से हरा धनिया डालने के वाद तो कुछ अलगी देखने में लग रहा है इसके बाद इसको मिक्स कर देंगे, आप एपने घड़े रूद बनाएं, बच्चों के लिए भी अच्छा है, बड़ू के लिए भी अच्छा है, इसके सब लोग खास देखने हैं, तो कि यह खाने में बहुत ही टेश्टी होता है